हम सोचे थे कि एक मिनट के बाद लाइव आ जाएंगे, सर हमारे खड़े थे, एक मिनट में ही लाइव हो गया। तो खैर कोई बात नहीं। तो सब लोग रेडी हो क्या? सभी लोग रेडी हो द 10 मिनट शो के लिए? आज का मुद्दा जरा देख लो, आज का मुद्दा क्या है। सभी प्रमुख समय, हम ईमानदारी से बताएं तो सोचे थे एक मिनट आराम कर लें, लेकिन आज भगवान को ये चाहिए था, खुदा को ये चाहिए था कि ना बेटा, आज तो तुम्हारी किस्मत में आराम नहीं है, तुम तुरंत लाइव हो जाओ। ठीक है, तुम तुरंत लाइव हो जाओ। तो लाइव हो गए हैं, ऐसा कुछ था, हाँ। ठीक है, फिर भी एक बार है? हाँ, तो शुरुआत करें तो यार सब लोग थोड़ा सा एक दो मिनट याद रखिएगा। द सबसे पहले द 10 मिनट शो में आपका स्वागत है। मैं आपको एक बात के लिए आश्वस्त करना चाहता हूं कि आज का जो ये टॉपिक है वो आपको एक से दो नंबर जरूर दिलाएगा। भगवान में, खुदा में, वाहे गुरु में, जीसस में विश्वास करके जिसके पे भी आप ट्रस्ट करते हो, द 10 मिनट शो शुरू किया करो। मैं लिख करके देता हूं, ये बेहतर से बेहतरीन होता जाएगा। पहले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं और देखते हैं। पहला संविधान संशोधन सबसे ज्यादा जरूरी है आपके संविधान का पहला संविधान संशोधन। जो पहला संविधान संशोधन है ये इसी के द्वारा नौवीं अनुसूची जोड़ी गई। एक्चुअली आपको पता होगा संविधान में आठ ही अनुसूचियां या फिर शेड्यूल थे, आठ ही थे, लेकिन वर्तमान में कितने मौजूद हैं सर? बारह। तो कई बार आपसे पूछ देता है कि नौवां शेड्यूल किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया, तो पहले संविधान संशोधन, इंग्लिश में constitutional amendment, और ये उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। ठीक है ना, ये उन्नीस सौ इक्यावन में। अगला जो आपके लिए इंपॉर्टेंट मिलेगा, सिर्फ इंपॉर्टेंट वाले पे बात की जाएगी, सातवां संविधान संशोधन जरूर याद रखना। कई बार आपसे पूछेगा, देखो भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन, ठीक है ना, भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस संविधान संशोधन के द्वारा हुआ सर? सर सातवें संविधान संशोधन के द्वारा, ठीक है ना, सातवें संविधान संशोधन के द्वारा। ये इंपॉर्टेंट बनेगा। अगला पॉइंट अगर देखो तो अगला इंपॉर्टेंट है इक्कीसवां संविधान संशोधन। वैसे आपके संविधान में मूल रूप से कितनी भाषाओं का जिक्र था? तो सर मूल रूप से चौदह भाषाओं का जिक्र है। वर्तमान में कितनी भाषाएं हैं सर? तो बाईस भाषाएं हैं। तो जो चौदह से पंद्रहवीं भाषा बनी, कौन? चौदह से पंद्रहवीं भाषा बनी थी आपके सिंधी, वो इक्कीसवें संविधान संशोधन के द्वारा ही बनी है, इक्कीसवें। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट बनेगा वो एक आप लोग बाईसवां संविधान, अच्छा वो दो सौ बाईसवां आर्टिकल है, इकतीसवां संविधान संशोधन। इकतीसवां संविधान संशोधन में ये लोकसभा लिखा है, ध्यान से समझना क्या हुआ था इकतीसवां में।
लोकसभा की सीट 525 से 545 की गई थी। एक्चुअली इकतीसवां और सातवां, यहां सातवें संविधान संशोधन से लोकसभा की सीट 500 से बढ़ा के 525 की गई थी और उसके बाद 525 और फिर इकतीसवें संविधान संशोधन से लोकसभा की सीट 525 से बढ़ा के 545 की गई। आपके मन में ये आना चाहिए कि सर अभी तो पांच सौ बावन के करीब है ना मैक्सिमम, तो सर देखो हुआ क्या कि 1973 के बाद 1987 में 1987 में भारतीय क्षेत्र में गोवा और दमन दीव को पूर्ण राज्य का दर्जा मिल गया गोवा को, तो ये सीट 545 से बढ़ के पांच सौ बावन हो गई, लेकिन वर्तमान में है 545 ही, ठीक है ना, 545। अगला देखते हैं इंपॉर्टेंट क्या बनता है। पैंतीसवां संविधान संशोधन, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, सिक्किम को संरक्षित राज्य का दर्जा मिला। याद रखना पैंतीसवें में सिक्किम को संरक्षित राज्य का दर्जा मिला, तो छत्तीसवें में सिक्किम भारत का राज्य बना। इसको मैक्सिमम स्टूडेंट गलत करते हैं लल्ला, आप लोगों को यह ध्यान रखना होगा, by the help of thirty fifth constitutional amendment Sikkim become संरक्षित राज्य, but by the help of thirty six Sikkim become राज्य या स्टेट। और यह भी पूछ देता है कि कौन सा राज्य बना है। ये सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट है जिसे आप ध्यान रखेंगे। सर बयालीसवां संविधान संशोधन, इसको सर हम लोग मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है इसे, ठीक है ना, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। इसी बयालीसवां के द्वारा आपसे पूछेगा समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और एवं एकता और अखंडता शब्द किसके द्वारा जोड़ा गया? बयालीसवें के द्वारा। चौवालीसवां के द्वारा आपके संपत्ति के अधिकार का कानून समाप्त हुआ और कानून जो आपके बेसिक अधिकार था, मतलब फंडामेंटल राइट जो था, वो समाप्त होकर के इसको कानूनी अधिकार या लीगल राइट किया गया था। ये निश्चित तौर पे बयालीसवां चौवालीसवां इंपॉर्टेंट बनेगा। उसके बाद अगर आप देखिए तो बावनवां आपसे कई बार पूछता है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा दल बदल या क्रॉसिंग द फ्लोर, जैसे ये विधायक जी इस पार्टी से जीते और दूसरे पार्टी में मूव कर गए, वो किसके द्वारा हटा? तो दल बदल का कानून बावनवें संविधान संशोधन 1985 के द्वारा हटा। विश्वास करिएगा आपसे, ठीक है ना, ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट तो पूछेगा ही पूछेगा, संविधान संशोधन ईयर भी पूछ देता है, ठीक है, ईयर भी। और जो लड़के लड़की पढ़ने वाले हैं, जो लड़के लड़की पढ़ने वाले हैं उन्हें पता है कि ये कितना इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चल रहा है। मात्र सात से आठ मिनट में एक से दो नंबर पा जाओगे। इकसठवां संविधान संशोधन, अनदर इंपॉर्टेंट वन, मतदान आयु 21 वर्ष से घटा करके क्या कर दी गई सर? 18 वर्ष कर दी गई कि अब 21 वर्ष की आयु में आप वोट नहीं दोगे, आप कितने वर्ष की आयु में वोट दोगे? तो 18 वर्ष की आयु में आप वोट देंगे, ठीक है ना। इकसठवां, बावनवां, इकसठवां। अगला इंपॉर्टेंट आपके लिए बनेगा उनहत्तरवां। इस पे लोग ध्यान देते ही नहीं है। दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी एवं विधानसभा एवं मंत्रिपरिषद का गठन, दिल्ली की जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र है उनका गठन हुआ था उनहत्तरवें के द्वारा। अगला देखेंगे जो इंपॉर्टेंट है तिहत्तरवां। मुझे पूर्ण विश्वास है कि तुम लोगों को ये याद होगा कि तिहत्तरवां के द्वारा पंचायती राज जोड़ा गया। जिस तरीके से गांवों के विकास के लिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज जोड़ा गया है, ठीक उसी तरीके से शहरों के विकास के लिए नगर निगम, म्युनिसिपैलिटीज या नगर पालिका जोड़ा गया है चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा, ठीक है ना। चौहत्तरवें आपसे कई बार इसका पार्ट पूछ देता है, कई बार, ठीक है ना। याद रखना पार्ट नाइन बी, संविधान के भाग नौ बी में क्या दिया हुआ है, तो नौ बी में आपके कोऑपरेटिव सोसाइटी दिया हुआ है या फिर सहकारी समितियां दी हुई हैं, ठीक है ना। नाइन बी में क्या है? सहकारी समिति या फिर आपके कोऑपरेटिव सोसाइटीज दी हुई हैं, ठीक है। अगले पॉइंट पे जाते हैं, तिहत्तरवें चौहत्तरवें के बाद जो अगला इंपॉर्टेंट बनता है आपके एग्जाम में, जो अक्सर पूछता है, छियासीवां संविधान संशोधन। मैं आपको जितना भी मैं आपको जितना भी आज बता रहा हूं लल्ला, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट constitutional amendment है, ठीक है ना। भैया इंग्लिश वर्जन भी इसका ला देंगे, फिलहाल आप तो इसको पढ़ ही लो। 86, इसीलिए मैं जो टफ वर्ड आ रहे हैं उनको बोल ही दे रहा हूं। 86 constitutional amendment, इसके द्वारा छियासीवें के द्वारा 6 वर्ष से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क मतलब सर फ्री हो गया, और अनिवार्य मतलब सर कंपलसरी हो गया। निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा को फंडामेंटल राइट बना दिया गया, मौलिक अधिकार बना दिया गया, ठीक है ना। और इसी छियासीवें संविधान संशोधन के अंतर्गत आर्टिकल 45 और 51 ए या 51 इक्यावन क में संशोधन का प्रस्ताव है। संशोधन की इंग्लिश होती है अमेंडमेंट, ठीक है ना, अमेंडमेंट होता है। छियासीवां के बाद जो अगला इंपॉर्टेंट constitutional amendment है वो ये है बानबेवां। आपको पता है कि बानबेवें संविधान संशोधन के द्वारा जो 2006 में हुआ, आठवीं अनुसूची बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली भाषाओं का समावेश किया गया है, ठीक है ना। बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथाली भाषाओं का। अगले पे आते हैं सौवां संविधान संशोधन।
देखो पहला और सौवां जरूर याद रखना। सौवां संविधान संशोधन है भारत बांग्लादेश भूमि, भारत और बांग्लादेश के बीच में लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट, ठीक है ना। सौवां संविधान संशोधन लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट। अब आपसे मेरे कुछ क्वेश्चंस बनेंगे सर, वो क्वेश्चन क्या बनेंगे ये जरा सा बताइएगा। 101वां संविधान संशोधन, 102वां संविधान संशोधन, 103वां संविधान संशोधन और 104वां संविधान संशोधन। आज के कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा ये किन मुद्दों को लेकर हुए हैं, ठीक है ना, ये किन मुद्दों को लेकर हुए हैं। जैसे आपको एक हिंट दे दूं, इसमें से एक ईडब्ल्यूएस जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है आपके, उनके आरक्षण के लिए है, ठीक है ना। और एक एससी एसटी से रिलेटेड है, एक जीएसटी से रिलेटेड है। चलो बताओ, 101वां सर 101वां हुआ था जीएसटी के लिए, ठीक है। चलो 103वां हुआ था ईडब्ल्यूएस वाले सर्टिफिकेट के लिए। अब बताओ 102 और 104 किसके लिए हुआ है? हाँ ठीक है ना, 101वां जीएसटी। चलिएगा अब बताइएगा 102 और 104 किसके लिए हुआ है, ठीक है। हाँ हाँ हाँ, बस सबको 103 ईडब्ल्यूएस, वो तो हम ही बता देगा। 103 ईडब्ल्यूएस तुम क्यों लिख रहे हो, तुम लोग 102 और 104 बताओ, ठीक है ना। 103 और 104 बताइएगा, दो और तीन बताइएगा, दो और तीन ये आपको कमेंट बॉक्स में आज जाकर के कमेंट करना है। दो और चार, समझ रहे ना, कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट करना है कि सर ये किसके लिए हुआ, ठीक है ना। 102 ओबीसी से रिलेटेड, बहुत बढ़िया, एनसीबीसी सर ओबीसी <laughs> ठीक है ना, हाँ बिल्कुल ठीक है। तो आज का द 10 मिनट शो यहीं पे समाप्त करते हैं। ये दोनों आज मैं कमेंट बॉक्स में आपके कमेंट जरूर चेक करूंगा और मैं आ, हाँ तो गूगल करके बताना, मैं तो सब चीज बता दूं, ठीक है ना, मैं मुझे तो याद रहते मैं बता दूं, लेकिन हाँ भैया ओबीसी सर्टिफिकेट बोल तो रहा हूं, बीच बीच में मैं मुंह से बोल भी दे रहा हूं। अब जो पकड़ ले उसके लिए समझदारी है, जो ना पकड़ ले उसके लिए कोई समझदारी ही नहीं है। अच्छा एक बात देखो, करीब चौसठ सौ तिरसठ सौ तिरसठ लड़के हैं और चौबीस सौ लाइक, एक बार लाइक तो कर दो यार। तो आज का जो हम लोग का टॉपिक था वो क्या था सर? वो आज का हम लोग का टॉपिक था आपके द 10 मिनट शो, ठीक है ना। आज का द 10 मिनट शो का हमारा टॉपिक था संविधान संशोधन, संविधान संशोधन। आज शाम सात बजे हम लोग हिस्ट्री के क्वेश्चंस के साथ मिलने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ हिस्ट्री के क्वेश्चंस, ठीक है ना, सिर्फ और सिर्फ हिस्ट्री के क्वेश्चन। तो थैंक यू सो मच, अपना और अपनों का ध्यान देना और द 10 मिनट शो में अगले टॉपिक कौन से आवे उस पर भी अपने सुझाव देना। आपके सुझाव आर्टिकल्स के ऊपर हैं, आपके सुझाव नई नियुक्तियों के ऊपर हैं, आपके सुझाव चर्चित महिला चर्चित पुरुष के ऊपर हैं। इन सब टॉपिक्स को जो आपने पहले सुझाव दिया है वो मैंने नोट कर लिया है।
आज चार जनवरी हो गई है और आने वाले छह सात दिनों में मैक्सिमम बारह तेरह जनवरी तक मैं आपके सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक the ten minute show में कवर कर दूंगा। Thank you so much. अपना और अपनों का ध्यान दीजिएगा। अगली क्लास भृगु सर की होने वाली है, प्लीज मूव करिएगा। और नवदीप सर पढ़ाएंगे जीएस, तो जीएस की क्लास में जिसे जाना हो सीजीएल मेंस के, वो नवदीप सर की क्लास में जा सकता है, और जिसे सीएचएसएल की इंग्लिश पढ़नी है वो भृगु सर की क्लास में जा सकता है। तो प्लीज मुझे ज्यादा से ज्यादा तो उम्मीद है कि सीजीएल तो अभी प्री बहुत सारे स्टूडेंट्स का नहीं निकला होगा, बट सीएचएसएल के लिए आप जरूर एलिजिबल हैं। फॉर्म भरने की लास्ट डेट भी आ गई है, तो उसमें जुड़ जाएं, ठीक है। तो भैया एक बार सब लोग यार इसको लाइक करते हुए जाओ। <clears throat> थैंक यू सो मच. अपना और अपनों का ध्यान दीजिएगा। धन्यवाद मेरे दोस्त, धन्यवाद।